Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूँ स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Bina Kahe Apna Kaam Aise Kervayen. आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जब हमारा काम किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होता है ना और हमें अपना काम करवाने के लिए किसी और की हेल्प लेनी पड़ती है, उस समय जब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रहता है तो हमें किस तरह से अपने आप को रेडी करना चाहिए और कैसे हमें उस इंसान से अपना काम करवाना चाहिए। कई बार जब हमें ना बहुत ज़्यादा नीड होती है अपना काम जल्दी करवाने की, तो हम उस इंसान को तंग करने लग जाते हैं, उसके पीछे पड़ने लग जाते हैं, उसे बार-बार फोर्स करके उसे बिल्कुल दुखी कर लेते हैं कि प्लीज़ मेरा काम कर दीजिए, प्लीज़ मेरा काम कर दीजिए। अब बार-बार उसे प्लीज़ प्लीज़ करने से क्या होता है कि वो अगला बंदा तो परेशान होता ही है और आप भी बहुत ज़्यादा ना टेंशन में आ जाते हो। पर इस टेंशन से बचने के लिए आज मैं आपके साथ एक ऐसी अमेजिंग टेक्निक शेयर करूंगी जिसे आज ही मैंने यूज़ किया है। दरअसल ना मुझे अपना एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करवाना था जो पिछले दो महीनों से ना पेंडिंग चल रहा था और उस काम को करवाने के लिए मुझे एक अपॉइंटमेंट बुक करनी थी जो कि ना किसी और पर्सन के द्वारा होनी थी और वो अपॉइंटमेंट ना बस शाम को पाँच बजे दो मिनट के लिए ही ओपन हो रही थी। अब मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे इस काम को करवाना है और मैंने उसे बोल भी दिया था कि प्लीज़ आप मेरा काम करवा दीजिएगा और उन्होंने मुझे ये कहा था कि हम आपका काम बिल्कुल पक्की तरह करवा देंगे। पर जैसे ही ना टाइम आगे बढ़ रहा था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि क्यों ना इन्हें कॉल करके एक बार कह दूं कि आप मेरी अपॉइंटमेंट बुक कर दीजिए। बट मैंने सोचा कि जब मैं इन्हें तंग करूँगी तो हो सकता है ये परेशान ना हो जाए क्योंकि ये अपना काम तो कर ही रहे होंगे। अब मैंने इस समय इस टेक्निक का इस्तेमाल किया। मैंने क्या किया कि आंखों को बंद करके ना ये फील किया कि मैं उस इंसान के सामने खड़ी हूँ और मैं उनके कान में जाके ये कह रही हूँ कि thank you, आपने मेरा अपॉइंटमेंट बुक कर दिया। अब ये सेम अफर्मेशन को ना मैंने तीन बार रिपीट किया और उनके सामने खड़े होके उनके कान में जाकर। अब ऐसा फील करने से क्या हुआ कि सबसे पहले मैंने मेंटली अपनी एक बहुत पावरफुल एनर्जी जो उन्हें भेजी वो ये थी कि आपने मेरा काम करवा दिया, thank you so much. और ऐसा करते ही उन्हें मेरी याद पूरी तरह आ गई होगी। और जब आप ऐसा करते हो ना तो यहाँ पे आप उस इंसान को तुरंत अपनी याद ना दिला देते हो, आपके काम की याद दिला देते हो। और इसके अलावा आप जो परेशान होते रहते हो, उसे डिस्टर्ब करते रहते हो, फ़ोन करते रहते हो, इस तरह की कोई भी चीज़ है ना आप ट्राई नहीं करते हो। आप सीधे सीधे एनर्जी के लेवल पे अपनी बात उस सामने वाले इंसान के पास पहुंचा देते हो। और ऐसा करते ही क्या हुआ कि अगले एक सेकंड में मेरे पास वो पूरा मेल आ गया जहाँ पे मुझे वो कंफर्मेशन मिल गया कि मेरी अपॉइंटमेंट ना बुक हो चुकी है। अब इस टेक्निक का इस्तेमाल करते समय आपको एक बात याद रखनी है कि आप पूरी तरह शांत हो और आपके आसपास ना कोई ना हो। जब आपको किसी को अपने मन की बात बताना है तो आप ये कोशिश कीजिए कि आप पूरी तरह से रिलैक्स्ड हों, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप रिलैक्स्ड होंगे उतनी ही जल्दी ना आपके लिए ये टेक्निक वर्क करेगी और जितनी जल्दी आपके लिए टेक्निक वर्क करेगी उतनी ही जल्दी ना आपको ना रिजल्ट मिल जाएगा। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.